जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर चैनल लाडलो लाडलो, आप सभी को जितने भी बच्चे ssc gd की तैयारी कर रहे हैं आप सभी को पता है आपकी एग्जाम डेट 16 नवंबर से स्टार्ट, आपके एग्जाम साथ ही एसएससी की तरफ से बहुत ही बड़ी बड़ी जानकारी आ रही है। अब मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बता रहा हूं ssc gd exam को लेकर। आप सभी को पता है एडमिट कार्ड जारी हो गए, साथ ही यूपी, बिहार और राजस्थान, सॉरी यूपी, बिहार और महाराष्ट्र इनके एडमिट कार्ड जारी हो गए। इससे पहले आपको पता बंगाल ईस्टर्न रीजन के हो चुके हैं, सेंट्रल रीजन के हो गए, लगभग लगभग सभी रीजन, सभी जो डिवीजन है इन सभी के आपको आज शाम तक जारी हो जाएंगे या कल सुबह की मॉर्निंग तक आप सभी अपना एडमिट कार्ड देख सकते हैं कि किस डेट को आपका एग्जाम है। जो मुख्य एडमिट कार्ड है वो 4 से 5 दिन पहले आएगा जब आप एग्जाम देने जाओगे। इससे आपको शहर पता हो जाएगा, आप ट्रेन का टिकट करा सकते हो। अब इस समय आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी क्या क्या है वो मैं बता दूं। इस बार एसएससी की तरफ से क्या गाइडलाइन है उसके बारे में बता दूं लाड लो, बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखना। जितने भी बच्चे ssc gd की तैयारी कर रहे हैं, हर बार जब भी मैं गला फाड़ के चिल्लाता हूं तो बोलता हूं कि आपके भले के लिए चिल्ला रहा हूं, अपना पूरा ध्यान रखिए, नहीं तो बाद में पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। सबसे इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, अब आपको एग्जाम को लेकर जो महत्वपूर्ण जानकारी सामने आ रही है उसके लिए लाड दो, ध्यान रखना। आज तक मैंने जितने भी डिटेल बताई है आपको सारी की सारी 100% सत्य गई है, इसीलिए इस बात का विशेष ध्यान रखना। इससे पहले एक चीज और बता दूं, जितने भी बच्चे ssc gd के साथ साथ राजस्थान पुलिस, यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो यूपी पुलिस और राजस्थान पुलिस और आर्मी के लाडलो हमारे एकेडमी में बैच शुरू हो रहे हैं 8/11/2021 से नए बैच स्टार्ट है। आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। एडमिशन लेने के लिए लाडलो आपको कॉल करना है हेल्पलाइन नंबर पे, और आप जिस डेट को आना चाहते हो उस डेट को आप बुक करके आप अकेडमी में आ सकते हो। अकेडमी की फीस के बारे में आपको टोटल जानकारी होगी मेरे ख्याल से, नहीं है तो आप जानकारी ले सकते हो 9588810608 पर। लाडलो गारंटी बेच चलते हैं, अगर आपका सिलेक्शन नहीं तो फीस नहीं, 100% गारंटी बेच चलता है, अगर सिलेक्शन नहीं तो फीस नहीं। अगर आप किसी भी फोर्स की तैयारी करना चाहते हैं, railway, Delhi police, UP police, SSB head constable specially हम बेच चला रहे हैं, बाकी आपको कहीं नहीं मिलेगा एसएसबी हेड कांस्टेबल। तो लाडलो मैं बताऊं आपको महत्वपूर्ण जानकारी क्या क्या है। इस बार एसएससी की जो गाइडलाइन है, एडमिट कार्ड अब आप जाने देखने जाओगे तो आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और वहां से देखिए। आप जैसे ही जाओगे ssc.nic.in इस वेबसाइट पे जाओगे, इसमें जाके आपको एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। एडमिट कार्ड पर, एडमिट कार्ड पे जैसे क्लिक करोगे आपका रीजन दिखा दिया जाएगा, उस पर क्लिक करिए, वहां पर अपना रोल नंबर और डिटेल डालिए। अब मैं आपको बताता हूं एग्जाम में इस बार जो सबसे महत्वपूर्ण आपको कर दिया लाड दो, हर बार आता है लेकिन आप गलती कर देते हो, गलती नहीं करना है आपको। एक मूल निवास, मतलब मूल निवास का मतलब मूल निवास डोमिसाइल नहीं, मतलब एक आईडी ऐसी जिसमें आपकी फोटो स्पष्ट दिखती हो, स्पष्ट दिखने वाली आईडी, यानी आपका चाहे वोटर आईडी कार्ड हो, चाहे आपका आधार कार्ड हो, चाहे आपका लाइसेंस हो, लेकिन जिसमें आपकी फोटो स्पष्ट दिखती हो, साथ ही आपकी फोटो और आपकी फोटो और आपके जिस नाम से फॉर्म भरा है उसकी मीनिंग भी सेम होनी चाहिए, यानी नेम में स्पेलिंग सेम होनी चाहिए। ध्यान रखना, अगर गलती की एग्जाम सेंटर में बैठने नहीं दिया जाएगा, ये बेहद जरूरी है। साथ ही कोविड नाइन्टीन का फर्स्ट डोज, कोविड का फर्स्ट डोज आपने उम्मीद है लगा लिया होगा, अगर नहीं लगाया तो लगा लीजिए। कोविड का फर्स्ट डोज नहीं लगाया अगर आपने अभी तक तो जल्दी से लगा लीजिए लाड दो, क्योंकि ये अनिवार्य है, फर्स्ट डोज आपको लगाना ही लगाना है कोविड का, आपको देख लेना, नहीं तो एग्जाम सेंटर में फिर समस्या हो जाएगी आपकी। एक डॉक्यूमेंट्स आपकी फोटो के साथ अनिवार्य होगा, आपको लेके जाना है लाड दो, ध्यान रखना। अगर ये डॉक्यूमेंट्स जो भी आप लेके जाते हो वो उसमें आपकी पूरा क्लियर होनी चाहिए फोटो, साथ में आपका जो नेम है और एग्जाम में जो फॉर्म भरा आपने जिस नेम से वो बिल्कुल मैच होना चाहिए। ध्यान रखिएगा इस बात का, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपकी आईडी अभी अपडेट कराना है करा लीजिए, अगर आधार कार्ड में नाम सही है करा लीजिए, अभी भी वक्त है, नहीं तो बहुत परेशानी आ जाएगी। एक चीज़ तो ये, दूसरी कोविड वाली ध्यान रखना, इसका हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ट्रेन के टिकट में आपको बताऊं वेटिंग हो जाएगी, क्योंकि ssc gd का बड़ा एग्जाम है। ध्यान रखना, ट्रेन की टिकट पहले से ही बुक कर लेना, नहीं तो बहुत सारी प्रॉब्लम आपको सामने आ सकती है लाडलो। जहाँ पे भी आप रहने वाले हैं, जहाँ का भी आपका एग्जाम है, वहाँ पर जाने आने की सुविधा का इंतजाम पहले ही कर ले। आपको सिटी पहले बता दी गई है कौन सी शिफ्ट में एग्जाम है, जहाँ पर आपको टाइमिंग दिया हुआ है उससे कम से कम तीस मिनट पहले चले जाना है लाडलो। ध्यान रखना, तीस मिनट पहले चले ही जाना है, ठीक है। तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट आप ध्यान रखना, एक आईडी कार्ड तैयार करवा लेना, साथ में तीस मिनट पहले आपको एग्जाम सेंटर पहुंचना ही पहुंचना है। कोविड नाइन्टीन का टीका इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी लगाने से फायदा, अगर अंतिम समय आपने लगाया आपकी तबीयत खराब हो जाएगी और नुकसान उठाओगे लाडलो, इसीलिए मैं बता रहा हूँ कोविड नाइन्टीन का फर्स्ट डोज लगा लीजिए। मूल जो फोटो है, फोटो वाली आईडी कार्ड तैयार होनी चाहिए, ध्यान रखना, जिसमें आपकी फोटो स्पष्ट दिखती हो। अगर नहीं है तो अपडेट करा सकते हो, आधार कार्ड में अपडेट हो जाती है, आप अपडेट करा सकते हो, उसमें मीनिंग वेनिंग जो भी आपकी प्रॉब्लम है सभी चीज़ को अभी से अपडेट करा के तैयार कर लीजिए, ये ध्यान रखना। साथ में एक चीज़ और बता देता हूँ कि जो फॉर्म रिजेक्ट है वो नहीं हुए, जिनके नाम में प्रॉब्लम थी मैंने बताया था उनके फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुए हैं। ध्यान रखना लाडलो, अगर आपकी प्रॉब्लम है तो घबराइए नहीं, एडमिट कार्ड आ गए आपका एक्सेप्ट लिखा हुआ आएगा, ठीक है लाडलो। जय हिंद, जय भारत।